के पार्ट्स में कोई भी do, chemical, perfume, साबुन कुछ भी यूज कर रहे हैं तो आपको नहीं यूज करना चाहिए। आपको सिर्फ यूज करना चाहिए medicated vaginal wash. Hello friends, myself doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician. हमारे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज हम बात करने जा रहे हैं वजाइनल ईचिंग के बारे में, यानी कि योनि के अंदर अगर आपको खुजली रहती है, जलन रहती है, बार बार परेशानी आती है, गंदा पानी आता है, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। तो बने रहिए हमारे साथ पूरे वीडियो में और हम जान पाएंगे वजाइनल ईचिंग के कारण और इलाज दोनों एक साथ। तो सबसे पहले आइए जानते हैं कि आखिर वजाइना में ईचिंग होने के क्या क्या कारण हो सकते हैं। जो सबसे पहला कारण है लोकल इरिटेशन का या वजाइनल ईचिंग का, that is vaginal discharge, यानी कि यदि किसी भी प्रकार का कोई भी इन्फेक्शन यदि वहाँ हो गया है तो डेफिनेटली गीलेपन की वजह से आपको ईचिंग हो सकती है, जलन हो सकती है, खुजली हो सकती है और किसी प्रकार का इरिटेशन भी हो सकता है। अब जो डिस्चार्ज आता है उस कई प्रकार का हो सकता है। जो मोस्ट कॉमन डिस्चार्ज होता है जिसके कारण सबसे ज़्यादा खुजली होती है वो है फंगल डिस्चार्ज, यानी कि आपकी वजाइना के अंदर, योनि के अंदर फंगस का इन्फेक्शन होना सबसे ज़्यादा बड़ा कारण है खुजली का। इसमें फटे दही जैसा पानी आने लगता है, और दही या फिर आप बोलेंगे फटे पनीर जैसा पानी हो सकता है, जिससे बहुत ज़्यादा रेडनेस, इरिटेशन और जलन होती है। दूसरा कॉमन कारण बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है। तीसरा कारण ट्राइकोमोनियल इन्फेक्शन हो सकता है। तो इस तरीके से तीन प्रकार का इन्फेक्शन हो सकता है। इसका अगला जो कारण होता है वो कोई एलर्जी हो सकती है, यानी कि अगर आपने कोई साबुन लगाया हो, कोई केमिकल यूज किया हो, कोई डीओ लगाया, कोई परफ्यूम लगाया, किसी भी कारणवश आपको किसी भी चीज़ से अगर सेंसिटिविटी है, एलर्जी है, तो आपको खुजली जलन हो सकती है। तीसरा कारण हो सकता है कि यदि आपने कोई अंडरगारमेंट्स चेंज किए हो, कुछ नया कपड़ा पहना हो या कुछ ऐसी चीज़ पहनी हो कि जो आपने पहले कभी नहीं यूज़ की हो, उसकी वजह से भी आपको खुजली जलन ईचिंग हो सकती है। चौथा कारण हो सकता है कि अगर आपने वैक्सिंग कराई है लोकल पार्ट्स की, इसकी वजह से भी वहाँ पे दाने बन सकते हैं, ईचिंग हो सकती है, जलन हो सकती है। पांचवा कारण हो सकता है आपका कि यदि आपने इंटरकोर्स किया है और उसमें कॉन्डोम का कोई नया ब्रांड इस्तेमाल किया है तो कॉन्डोम के ऊपर जो लुब्रिकेशन लगाया जाता है, जो केमिकल लगाया जाता है, हो सकता है कि उससे आपको एलर्जी हो, उसकी वजह से भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। और किसी किसी लेडीज़ को जो जो कॉन्डोम्स आते हैं तो कॉन्डोम का एक स्पेसिफिक टाइप होता है, उसका जो केमिकल होता है उसकी वजह से भी इरिटेशन या एलर्जिक होती है। तो ये आप ज़रूर चेक कर लीजिए कि आप जो भी कॉन्डोम का ब्रांड यूज़ कर रहे हैं तो आपको सूट करता है या नहीं करता है। और कई बार आपके पार्टनर को इन्फेक्शन होता है और आपके पार्टनर से आपको भी इन्फेक्शन मिल जाता है, उसकी वजह से भी आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। और जिन लेडीज़ के अभी नई नई शादी हुई है, नई नई वेडिंग हुई है, उन लोगों को भी हनीमून वेजिनाइटिस होता है, हनीमून यूरेथ्राइटिस हो जाता है, यानी कि लोकल पार्ट में इन्फेक्शंस हो जाते हैं, तो वो भी अपना ध्यान रखें। और यदि आप अभी नए नए इस एरिया में या अभी नई शादी हुई है तो आप अपने लोकल एरियाज के हाइजीन का ध्यान रखेंगे तो डेफिनेटली आपको इस प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट कारण है हाइजीन मेंटेन करने का, वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसके कारण आप अपने आप को इन सब चीज़ों से बचा सकते हैं। तो जब भी क्रॉस इन्फेक्शन रोकने की बात आती है तो बात हम कॉन्डोम की ही करते हैं कि कॉन्डोम यूज़ करने से आपको अपने पार्टनर से क्रॉस इन्फेक्शन नहीं होता है। बट आपको ये इंश्योर करना है कि जो भी कॉन्डोम आप इस्तेमाल कर रहे हैं उससे आपको एलर्जी नहीं होनी चाहिए और आप उसके लिए सेंसिटिविटी नहीं होनी चाहिए। दूसरा, यदि आप नीचे के पार्ट्स में कोई भी do, chemical, perfume, साबुन कुछ भी यूज़ कर रहे हैं तो आपको नहीं यूज़ करना चाहिए। आपको सिर्फ यूज़ करना चाहिए मेडिकेटेड वेजाइनल वॉश, जिससे कि आपको किसी प्रकार की सेंसिटिविटी या एलर्जी ना हो। और जो भी आप वॉश या जो भी कुछ यूज़ करती हैं वो हफ्ते में एक या दो बार इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि जितने ज़्यादा आप केमिकल इस्तेमाल करती हैं उतनी ही ज़्यादा आपकी सेंसिटिविटी बढ़ जाती है स्किन की और इरिटेशन और एलर्जी होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। इसके अगला जो आप सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखती हैं अपने लोकल एरिया का हाइजीन मेंटेन रखने के लिए अंडर गारमेंट्स का प्रॉपर स्टरलाइजेशन करना और उनको गीला नहीं रखना, यानी उनको प्रॉपर सुखाना चाहिए, धूप में सुखाना चाहिए, जिससे कि उनका प्रॉपर हाइजीन मेंटेन हो सके और उनके कीटाणु खत्म हो सके और आपको किसी प्रकार का इन्फेक्शन ना क्रिएट हो। और यदि आपका वजन ज़्यादा है तो कई बार हैवी थाइज होने के कारण पसीना ज़्यादा आता है और पसीने के कारण कीटाणु डेवलप होते हैं, बैक्टीरिया डेवलप होते हैं, वो भी एक इन्फेक्शन का सोर्स बन जाते हैं। इसलिए यदि इस गर्मी के अंदर आपको पसीना ज़्यादा आता है तो आप हल्के पतले कॉटन के वाले कपड़े यूज़ करिए, हवादार कपड़े यूज़ कीजिए, जिससे कि काफ़ी कम मात्रा में आपको पसीना क्रिएट हो और आपके इन्फेक्शन ना हो। और यदि इन्फेक्ट पसीना बहुत ज़्यादा आता है तो फिर आप बराबर नीचे पैंटी लाइनर्स वगैरह यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि ड्राइनेस बनी रहे। इसके बावजूद भी यदि आपको बार बार इन्फेक्शन होता है, बार बार खुजली जलन होती है, तो एक बार गायनेकोलॉजिस्ट के पास जाकर चेकअप करा लेना चाहिए, जिससे कि वो नीचे का एग्जामिनेशन करके आपको ये बता देंगे कि एग्जैक्टली कौन सा इन्फेक्शन है और कौन सी मेडिसिन उस पर काम करेगी। बिना मेडिसिन के कई बार ये ठीक नहीं हो पाता और रिपीटेड इन्फेक्शन होता है तो कई बार हो सकता है कि ब्लड शुगर की लेवल ज़्यादा हो, यानी कि आपको डायबिटीज़ हो, क्योंकि जो लेडीज़ डायबिटिक होती हैं उनको इन्फेक्शन बार बार होता है और स्पेसिफिकली फंगल इन्फेक्शन ही होता है। इसलिए एक बार ब्लड शुगर का लेवल ज़रूर चेक करा लीजिए। और यदि आप प्रेग्नेंट हैं तो प्रेगनेंसी में इन्फेक्शन के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं, तो प्रेगनेंसी के अंदर भी आप नीचे का चेकअप करवा लीजिए। कई बार प्रेग्नेंट लेडीज़ का सिर्फ पेट के ऊपर से टमी का चेकअप कर लिया जाता है और नीचे का चेकअप नहीं किया जाता है जनरली, तो कई बार ये छूट जाता है। तो आप एक बार डॉक्टर को आप जब भी शिकायत करेंगे, बताएंगे उनको कि मुझको इस प्रकार की कोई प्रॉब्लम है, तो डेफिनेटली वो नीचे से भी आपको चेक कर लेंगे और उसके हिसाब से आपको मेडिसिन दे देंगे। और अगर नीचे का हाइजीन मेंटेन कर लिया, सिर्फ सिंपल प्लेन वाटर का इस्तेमाल करती हैं तो वो भी बहुत अच्छा होता है। तो यानी कि टेक होम पॉइंट्स आपके लिए इस वीडियो में से ये हैं। सबसे पहले सिंपल पानी का यूज़ कीजिए नीचे के एरियाज को वॉश करने के लिए। दूसरा, हवादार सूती कपड़े पहनिए। तीसरा, अंडर गारमेंट्स को धूप में सुखाइए।
और गीले कपड़े बिल्कुल ना पहनिए। नीचे किसी प्रकार का सोप या डिटॉल, सेवलॉन, केमिकल कुछ भी यूज नहीं करना चाहिए। वैक्सिंग का इस्तेमाल कम से कम करना चाहिए। यदि आप हेयर रिमूवल क्रीम इस्तेमाल करती हैं तो उसकी सेंसिटिविटी पहले चेक कर लीजिए और अगर कॉन्डोम का इस्तेमाल कर रही हैं तो उसका ब्रांड चेक कर लीजिए कि आपको उसे एलर्जी नहीं हो। अगर आप इन सब बातों का ध्यान रखेंगी तो डेफिनेटली आपको वेजाइनल इरिटेशन नहीं होगा और यदि फिर भी हो जाता तो हम आपके साथ हमेशा खड़े हैं। आप हमें कभी भी फोन करके बात कर सकती हैं और अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन पा सकती हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार। और यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.